हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कि List Comprehension क्या होता है और ये इस पहला पार्ट होगा इस टॉपिक का। इसको दो पार्ट में कवर किया जाएगा। List Comprehension क्या होता है पहले समझते हैं। List Comprehension किसी लिस्ट को बनाने का एक तरीका है। इसमें आपको पहले से एक सीक्वेंस मालूम होगा या एक सीक्वेंस दिया गया होगा क्वेश्चन में। तो सीक्वेंस स्ट्रिंग भी हो सकता है, रेंज भी हो सकता है या एक टपल हो सकता है। इस सीक्वेंस को एक लिस्ट में कन्वर्ट करना है तो आप List Comprehension का यूज़ कर सकते हो। सीक्वेंस यूज़र इंटर्ड भी हो सकता है और पहले से दिया गया भी हो सकता है क्वेश्चन में। तो इसको चेंज करना है अगर लिस्ट में तो आप List Comprehension का यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही इफेक्टिव काम करता है एक दिए गए सीक्वेंस पे। तो सीक्वेंस जैसे मान लीजिए एक हेलो एक स्ट्रिंग है, तो इसको जब आप लिस्ट में कन्वर्ट करोगे List Comprehension से, तो लिस्ट में कन्वर्ट करने से स्ट्रिंग के हर एक कैरेक्टर एक एलिमेंट में चेंज हो जाएंगे। या फिर आप एक दिए गए टपल को लिस्ट में ऐसे करना चाहते हो, टपल की पहली वैल्यू 1 है तो लिस्ट में उसको 10 बनाना है, यानी 10 से मल्टीप्लाई करके वैल्यूज को रखा गया है। तो ऐसा भी आप कर सकते हो एक दिए गए सीक्वेंस से। इस सिंटेक्स आपको ऐसा लिखना है, एल असाइन, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट लिखा जाएगा जिसमें वो लिस्ट असाइन हो जाएगा बनने के बाद। सीक्वेंस यहाँ लिखना है आपको जो स्ट्रिंग, रेंज या टपल में से कोई एक हो सकता है। यहाँ एक वेरिएबल लिखना है जो सीक्वेंस से एक एक वैल्यू को निकाल कर अपने पास स्टोर करेगा। फिर उस वेरिएबल को लिस्ट में रखने से पहले कुछ कैलकुलेशन अगर करके रखना है, फॉर एग्जांपल जैसे 2 से मल्टीप्लाई करके रखना है या 1 ऐड करके रखना है, या जो वैल्यू सीक्वेंस से निकली है वही वैल्यू यूज करना है लिस्ट में रखने के लिए, तो आप सिंपल var उस वेरिएबल का नाम भी यहाँ लिख सकते हैं। फिर समझते हैं कैसे काम करता है। इसमें सबसे पहला स्टेप होगा सीक्वेंस से एक वैल्यू को निकालकर var variable में रखना। यहाँ वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है। फिर सेकंड स्टेप हमारा होगा वेरिएबल को यहाँ एक्सप्रेशन में यूज़ करना। जो भी वैल्यू निकल कर आएगा उसको एक्सप्रेशन में यूज़ किया जाएगा और जो भी यहाँ एक्सप्रेशन से रिजल्ट मिलेगा वो हमारा फाइनल वैल्यू कहलाएगा और वो फाइनल वैल्यू ही लिस्ट में स्टोर की जाएगी। इसका आउटपुट क्या आएगा? पहला स्टेप सीक्वेंस से एक वैल्यू निकालकर वेरिएबल में स्टोर करना है, तो वैल्यू हमारा पहला निकलेगा 1 और वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। इस वेरिएबल की वैल्यू को एक्सप्रेशन के पास भेजा जाएगा और इस एक्सप्रेशन से जो फाइनल वैल्यू मिलेगा वो 1 × 10 यानी कि 10 मिल जाएगा और वो लिस्ट में ऐड हो जाएगा। ऐसे ही सेकंड वैल्यू जब निकलेगी सीक्वेंस से, नेक्स्ट वैल्यू सीक्वेंस में है 2, ये 2 वेरिएबल के स्टेप के बाद एक्सप्रेशन के पास जाएगा तो फाइनल वैल्यू हमारा हो जाएगा 2 × 10 यानी कि 20।
और वो लिस्ट में ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट वैल्यू सीक्वेंस में है 3, ये निकल कर वेरिएबल में आएगा, वेरिएबल से वैल्यू एक्सप्रेशन के पास जाएगा और कैलकुलेशन होने के बाद में हम रिजल्ट मिल जाएगा 30 और वो लिस्ट में ऐड हो जाएगा। List Comprehension का काम करने का ये तरीका है। आप किसी भी सीक्वेंस से एक एक एलिमेंट्स को निकाल कर उसमें थोड़े बहुत चेंजिंग करके अगर करना चाहते हो आप तो, अगर नहीं करना चाहते हो वैसे का वैसा ही वैल्यू स्टोर करना चाहते हो लिस्ट में तो भी आप कर सकते हो। दूसरा पार्ट है, पहले देखते हैं कि इसको कब यूज़ करना है। तो इस तरह के List Comprehension के सिंटेक्स को आप तब यूज़ करोगे जब आपको एक दी गई सीक्वेंस, जैसे यहाँ लिखा है 1 से 5 तक के नंबर्स, इसमें से आपको फिल्टर करके, यानी आपको कुछ वैल्यूज़ को छांट कर अलग करना है, फिल्टर करना है इसमें वैल्यूज़ को जो ऑड नंबर्स हैं, जैसे 1 3 5 ये ऑड नंबर्स हैं, इसमें से दिए गए लिस्ट में उनको फिल्टर करके अलग कर दिया गया है। या एक स्ट्रिंग दिया हुआ है जिसमें अपर केस और लोअर केस दोनों टाइप के कैरेक्टर्स हैं, तो इसमें से आपने अपर केस कैरेक्टर्स को अलग कर लिया है। तो ये जो सिंटैक्स है List Comprehension का, ये फिल्टरिंग करने का काम करता है। किसी दिए गए सीक्वेंस से एक एक करके वैल्यू को निकालना, फिर दिए गए कंडीशन से चेक करना, अगर उस कंडीशन में वो फिट होते हैं तो उनको लिस्ट में रखा जाएगा और अगर उस कंडीशन पे वैल्यू फिट नहीं होती है तो उनको लिस्ट में नहीं रखा जाएगा। List Comprehension list बनाने का ही एक मेथड है। ये काम कैसे करता है इसको देखते हैं। सबसे पहला स्टेप होगा सीक्वेंस से एक वैल्यू को निकालना और वेरिएबल में स्टोर करना। दूसरा स्टेप होगा वेरिएबल की वैल्यू को दिए गए कंडीशन पे चेक करना। जो भी वैल्यू इस सीक्वेंस से निकल कर आई है क्या वो इस कंडीशन पे फिट होती है या नहीं। इससे दो वैल्यू मिल सकते हैं, एक ट्रू या दूसरा फॉल्स। अगर कंडीशन फॉल्स है तो आपको वापस स्टेप 1 पे चले जाना है और नेक्स्ट वैल्यू को सीक्वेंस से निकालकर वेरिएबल में स्टोर करना है। यदि कंडीशन ट्रू है तो आपको स्टेप 3 पर आना है और निकाले गए वैल्यू को एक्सप्रेशन में यूज करना है। एक्सप्रेशन में वेरिएबल खुद लिखा हो सकता है या उसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन या कोई ऑपरेशन परफॉर्म करके लिखा गया होगा। ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो आपका फाइनल वैल्यू होगा जो लिस्ट में स्टोर किया जाएगा। एग्जाम्पल के लिए समझते हैं। इसमें 5 वैल्यूज हैं, 1 2 3 4 5। इसमें से सबसे पहले क्या होगा, स्टेप 1 पर सीक्वेंस से एक वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू निकलेगा और वेरिएबल में स्टोर होगा। अब वेरिएबल में वैल्यू रखने के बाद में कंडीशन चेक किया जाएगा, 1 is greater than 2, क्योंकि वैल्यू 1 निकला है तो 1 पे कंडीशन चेक होगा। 1 is greater than 2, condition क्या हो गया, फॉल्स। तो आपको स्टेप 1 पर वापस जाना है, नेक्स्ट वैल्यू को आपको निकालना है। नेक्स्ट वैल्यू हमारा 2 है, 2 को कंडीशन में रखा जाएगा, 2 is greater than 2, 2 2 से बड़ा है, कंडीशन फॉल्स है।
तो वापस आप स्टेप 1 पर आ जाओगे। नेक्स्ट वैल्यू 3 है सीक्वेंस में, 3 को वेरिएबल में रखा जाएगा और उसको कंडीशन के साथ चेक किया जाएगा। 3 बड़ा है 2 से, कंडीशन सही है, तो इस वैल्यू को स्टेप 3 में भेजा जाएगा। वैल्यू आएगा 3 यहाँ पर एक्सप्रेशन के पास, और एक्सप्रेशन पे भी v ही लिखा हुआ है, कोई ऑपरेशन नहीं परफॉर्म हो रहा है जैसे एडिशन या मल्टीप्लिकेशन, तो जो वैल्यू आएगा 3 वही वैल्यू लिस्ट में स्टोर कर दिया जाएगा। ऐसे सीक्वेंस से नेक्स्ट वैल्यू निकलेगा 4, वेरिएबल में स्टोर होगा, उसको कंडीशन में रखा जाएगा। कंडीशन ट्रू है 4 पर, 4 is greater than 2, तो ट्रू होने पर स्टेप 3 पर आना है, वेरिएबल को एक्सप्रेशन में रखना है। अगर एक्सप्रेशन में कोई ऑपरेशन नहीं होगा तो वही वैल्यू लिस्ट में स्टोर कर दी जाएगी। ऐसे जब तक कि सीक्वेंस में सभी वैल्यूज के साथ ये ऑपरेशन नहीं हो जाता, ये लूप अपना काम करता रहेगा। नेक्स्ट वैल्यू ऐसे 5, लास्ट वैल्यू है ये, उसको कंडीशन में रखा जाएगा, कंडीशन सही है 5 के केस में तो ट्रू वैल्यू है, उसको एक्सप्रेशन में रखा जाएगा, फाइनल वैल्यू भी 5 ही आएगी और उसको लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। ये ध्यान दीजिएगा, कंडीशन चेक होने के बाद ही वैल्यू एक्सप्रेशन के पास पहुंचता है, तो स्टेप जो है वो उसको ध्यान से समझिएगा।